जो भी मनुष्य ध्यान की खोज में है उसका यह प्रश्न लाजमी है कि गौतम बुद्ध ने ध्यान की क्या विधि बताई होगी, ताकि वह भी उस विधि को समझकर ध्यान की ओर अग्रसर हो सके। अगर हम बुद्ध के दर्शन पर गहरा अध्ययन करें तो हमें पता चलता है कि बुद्ध के मार्ग पर चलने के लिए पहले जिज्ञासु को अपने को तैयार करना पड़ता है। यह कोई ऐसी बात नहीं है कि आंख बंद करके चुपचाप बैठ जाने से ध्यान घटित हो जाएगा। सबसे पहले अपने को तैयार करना होगा और यह तैयारी है जिज्ञासु के लिए 5 नियम, जिन्हें पंचशील का सिद्धांत भी कहा गया है। यह नियम है जीव हिंसा से परहेज, जो वस्तु दी नहीं गई हो उसे लेने से परहेज, यानी चोरी नहीं करना, काम वासना में लिप्त होने से परहेज, झूठ बोलने से परहेज, नशीले पदार्थों से परहेज। सबसे पहला काम है पंचशील को अपने जीवन में अच्छे से उतार लेना, ढाल लेना। जब यह जीवन का एक हिस्सा बन जाए और वह जिज्ञासु की आध्यात्मिक अभ्यास की शुरुआत हो सकती है। तो कोई भी जिज्ञासु जिसे बुद्ध के मार्ग पर चलने की, ध्यान, समाधि, खुशी और आनंद की जीवन में इच्छा है, उसे यह 5 नियम अपने जीवन में अच्छे से गहराई में उतार लेने होंगे। आध्यात्म कोई रेसिपी नहीं है, कोई रेडीमेड कॉफ़ी की तरह नहीं है कि हर कोई हर किसी को जब चाहे जहाँ चाहे उपलब्ध हो जाएगी। यह निरंतर ही अपनी खोज है, यहाँ दूसरे से कोई सरोकार नहीं। अब आप सोचो, क्या हम जो जीवन जी रहे हैं, सुबह से लेकर शाम तक जो हमारी दिनचर्या है और जो हमारे मन की ट्यूनिंग है, लयबद्धता है, और पूरा समय हम अपने आप से दूर भागे चले जाते हैं, दूसरे पर ही हमारी नज़र है, हमारा ख्याल ध्यान सिर्फ बाहर है, और कभी अपनी ओर आता भी है तो सिर्फ क्या खाना है, क्या पहनना है, कैसे एंजॉय करना है, सिर्फ और सिर्फ अपने मन को कैसे समझाया जाए, कैसे इसे खुशी दी जाए, और मन कभी भरता नहीं। इसीलिए आध्यात्म का मार्ग बहुत ही थोड़े लोगों के लिए रह जाता है जिनको इतनी गहरी गहरी तड़प लग चुकी है, जिन्होंने जीवन को कहीं न कहीं इतने गहरे में अनुभव कर लिया होगा और अंदर से समझ आ गई, प्रज्ञा जग गई, विवेक जाग गया कि इस जीवन में दुख के सिवाय कुछ भी नहीं है। और अगर सुख की खोज करनी है, अगर शांति और आनंद चाहिए, तो उन ज्ञानियों की शरण लेनी होगी जिन्होंने दुनिया में घोषणा की कि उनको सच्चा सुख मिला, परमानंद मिला, और उन्होंने इसके लिए मार्ग भी दिया, उपदेश भी दिया और विधि भी बताई। अपने आप से पूछना होगा कि क्या आप वास्तव में समझ गए हैं कि आध्यात्म का मार्ग ही सच्ची खुशी और शांति का मार्ग है? बाहर दुनिया में आपको शांति और खुशी नहीं मिल सकती। क्या आप अपने ऊपर बताए हुए पंचशील के पंचशील को जीवन में दृढ़ता से उतारने को तैयार हैं? यह भी जरूर कठिन होगा, क्योंकि शरीर आदतों से चलता है और अगर हम ऊपर के पंचशील नियमों के विरुद्ध आदतें बना चुके हैं, मांस खाते हैं, शराब या अन्य नशा करते हैं, झूठ बोलते हैं, दूसरे को बेवकूफ़ बनाकर चालबाजी करके धन कमाते हैं, कामनाएं और इच्छाओं में हमारा कोई वश नहीं, तो हमारे लिए ध्यान साधना, आध्यात्म का मार्ग जरूर मुश्किल भरा है। तो अपने आप से एकांत में बातें करें, पूछें कि क्या आप संसार में ही दुख सुख की नैया में डोलते रहना पसंद करेंगे या उस खोज में निकलेंगे जहाँ परम शांति है, खुशी है, आनंद है, जिसको ज्ञानियों ने जाना है। क्योंकि ये पांचों आदतें आध्यात्म के मार्ग में बाधाएं। बिना इनका पालन किए कोई भी जिज्ञासु ध्यान साधना के मार्ग में प्रवेश ही नहीं पा सकता। यह घोषणा बुद्ध ने की है और तभी पंचशील का सिद्धांत बनाया गया। जिज्ञासु जब इन पांचों नियमों को साध लेता है और अब इन पर उसकी पकड़ हो जाती है, तब वह बुद्ध के बताए हुए अष्टांगिक मार्ग के लिए तैयार होता है, उसमें प्रवेश कर सकता है। बुद्ध ने चार आर्य सत्य की घोषणा की थी। दुख, संसार में जीवन दुखमय है। दुख समुदय इन दुखों का कारण है। दुख निरोध, दुख से मुक्ति संभव है। दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा, दुख से मुक्ति पाई जा सकती है। बुद्ध ने उपदेश दिया कि आर्य अष्टांगिक मार्ग पर चलने से, जिसे उन्होंने मध्य मार्ग भी कहा है, दुख और पीड़ा का नाश हो जाता है। और ये 8 अंग जिनका हम आगे आने वाले दिनों में चर्चा करेंगे, वो हैं सम्यक दृष्टि, सम्यक संकल्प, सम्यक वाक, सम्यक कर्मांत, सम्यक आजीवन, आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति, सम्यक समाधि। जब हम बच्चों को स्कूल भेजते हैं, कभी आपने सोचा कि उनको घर में भी पढ़ाया जा सकता था? बच्चे को स्कूल भेजते हैं ताकि उसका मन एक नियम में चले। रोज स्कूल की ड्रेस कोड, टाइम टेबल, खाने पीने का टाइम, क्लास का टाइम, प्रेयर का टाइम, शोर नहीं मचाना है, ये नहीं करना है, ये करना है। स्कूल पहुंचते ही टीचर को विश करना है, टीचर का सम्मान करना है, टाइम पर छुट्टी और फिर अपने माँ बाप के आने का इंतज़ार करना है या स्कूल बस के लिए लाइन लगानी है। घर आकर थोड़ा आराम, फिर होमवर्क, फिर थोड़ा खेलना, ये सब एक बच्चे की सुबह से शाम तक की दिनचर्या है। उसमें कितनी रिस्ट्रिक्शंस हैं और यह नहीं करना, वह नहीं करना, ये करना, वो करना, ये सब क्यों?
आप मेरी बात समझ रहे होंगे। ऐसे नियम से हम एक बच्चे के मन को डिसिप्लिन में लाते हैं, उस पर पहरेदारी करते हैं और बच्चे के बड़े होते ही उसकी आदतों को ध्यान में रखते हैं कि कहीं ये बंक तो नहीं मार रहा है, कहीं ये गलत संगत में तो नहीं जा रहा है, ये क्या देख रहा है मोबाइल में या टीवी में। इन सब बातों पर हमारी नज़र रहती है। ठीक इसी प्रकार हम आध्यात्म में प्रवेश करते हैं। भाग्यशाली होते हैं वह लोग जो बहुत जल्दी इस मार्ग में प्रवेश कर जाते हैं और उन्हें गुरु या टीचर मिल जाता है। नहीं तो मनुष्य इतनी आदतें पाल लेता है कि वह चाहकर भी आध्यात्म की तरफ नहीं बढ़ सकता। यह पंचशील का नियम बुद्ध ने एक स्कूल जाने वाले बच्चे के लिए ही बनाया है जो अब आध्यात्मिक स्कूल में प्रवेश पाना चाहता है, इस मार्ग में लगन और तत्परता से प्रयास करने को तैयार है। आपको अच्छे से सोचना होगा कि बुद्ध की ध्यान विधि की पहली अनिवार्यता है पंचशील नियमों का अनुसरण और गुरु को मानने, गुरु की बातों और उपदेश पर जो चलने को तैयार है। आगे आने वाले वीडियो में हम समस्त दुख और पीड़ा का नाश करने वाले अष्टांगिक मार्ग के बारे में डिटेल में बात करेंगे।